हम लोग अपनी क्लास शुरू करते हैं। आज हम लोगों को करना है अपठित गद्यांश और अपठित पद्यांश। सबसे पहले तो आप ना इस चीज का मतलब समझिए, जो यहाँ पर ये दो शब्द लिखे हैं, अपठित गद्यांश और बोध शक्ति। कुछ हमारे ऐसे एग्जाम हैं जिनमें बोध शक्ति लिख दिया रहता है सिर्फ इनके लिए, गद्यांश के लिए। तो बोध शक्ति, अब आपसे आपको यहाँ समझना है, इस बोध का अर्थ है समझना, तो समझने की शक्ति, यानी हमारे अंदर समझने की शक्ति क्या है, कैसी है, कितनी है, ये चीज समझने के लिए हमें इस तरह के प्रश्न किए जाते हैं हमारे एग्जाम में। और जो हमसे पूछा जाता है तो वो ये जानने की कोशिश होती है कि हम कितना समझते हैं, कितना जानते हैं, यानी हम अपनी बुद्धि का प्रयोग कितना करते हैं, ये जानने के लिए बोध शक्ति, यानी जिसे हम अंग्रेजी में कॉम्प्रिहेंशन कहते हैं, वो हम पढ़ते हैं और वो हमारे एग्जाम में आता है। अब बात करते हैं अपठित गद्यांश की। अपठित का मतलब होता है वो जो आपने पहले नहीं पढ़ा है। तो देखिए, जब उसने पहले ही ये बात कही है कि मैं वो पूछ रहा हूं जो आपने पढ़ा नहीं है, तो इसमें घबराने वाली तो कोई बात ही नहीं है। मतलब कि वो उसी स्तर का पूछेगा जिस स्तर के हम हैं। यानी हमारे एग्जाम में टेंथ से ट्वेल्थ लेवल का जो हमें पूछा जाता है, तो वो हमको अगर ये गद्यांश वगैरह ये भी पूछने अगर हमको पूछता है तो ये टेंथ ट्वेल्थ लेवल के ही पूछे जाएंगे। और अपठित मतलब पहले से ही उसने कहा है, तो ये बात उसके भी दिमाग में है कि हम इस विषय में पहले से कुछ नहीं जानते, तो वो हमारी समझ को परखने के लिए हमें ये देता है, हमें वो थोड़ी सी हिंट देता है, कोई सिचुएशन देता है। मतलब हम कह सकते हैं जो हमें गद्यांश दिया गया है वो गद्यांश एक जानकारी है जो हमें उसने पहले बताई है, और फिर उसके बाद वो हमसे प्रश्न उत्तर करता है, प्रश्न पूछता है, उसके चार ऑप्शन देता है, और वो जो चार ऑप्शन हैं वो हमें उस गद्यांश के आधार पर उसका आंसर देना होता है। तो इस ये ये इस तरह के जो ये गद्यांश हैं, तो इनको करने का हमारा एक तरीका होता है, कुछ पॉइंट होते हैं, कुछ चीजें होती हैं जिन्हें हमें यहाँ पर जानना है, और वही पॉइंट हम यहाँ पर पहले पढ़ते हैं, समझते हैं। किसी दिए गए अनुच्छेद को पढ़कर पाठक द्वारा प्रतिपाद्य विषय तथा गद्यांश में निहित मूल अर्थ को समझना ही बौद्ध शक्ति कहलाता है। यानी ये कॉम्प्रिहेंशन है क्या? बेसिकली मैंने जो आपको बताया कि जब हम किसी गद्यांश को, किसी पंक्ति को पढ़कर उसके अंदर जो रि, रियल में जो चीज़ कही गई है उस चीज़ को अगर हम समझ लेते हैं तो वही हमारा क्या कहलाता है, बौद्ध शक्ति कहलाता है।
इसके बाद आगे दिया है गद्यांश से संबंधित कुछ बातें जो आपको ध्यान रखनी है। सबसे पहले आपको ध्यान रखना है कि दिए गए गद्यांश का स्तर, उसके विचार, उसकी भाषा, उसकी शैली, ये सारी चीजें परीक्षा के दृष्टिकोण से, यानी जो आपका परीक्षा का स्तर होता है उसी पे होता है। यानी अगर वो अपठित है तो आपको ये घबराने की कोई आवश्यकता नहीं कि हम हमने तो पढ़ा ही नहीं है, पता नहीं क्या होगा। यानी वो आपके ही स्टैंडर्ड का होता है, आप ही के स्तर का होता है। दिया गया अवतरण अपठित होता है, अर्थात परीक्षार्थी जिसके संदर्भ में वर्णित विषय या उसके लेखक के नाम आदि से औपचारिक रूप से परिचित नहीं है। यानी ये एग्जामिनर को ये बात पहले से ही अंडरस्टूड होती है, यानी उसके दिमाग में ये बात होती है कि आप उसके लेखक को नहीं जानते होंगे। ठीक है, तो अगर मान लो अगर कुछ बात कही गई है और आपको उसके लेखक के बारे में नहीं पता कि वो किसने लिखा है, तो आपको ये घबराने की या डरने की कोई आवश्यकता नहीं होती कि अगर हमने नाम नहीं लिखा तो हमारे मार्क्स कट जाएंगे, ऐसा नहीं होता। और ना ही इसका कोई आपको एक्स्ट्रा बेनिफिट मिलता कि अगर आप उन पंक्तियों को पहचान लेते हैं और उन पंक्तियों में आप ये जिक्र कर देते हैं कि ये इन्होंने लिखा है, तो उससे आपको कोई एक्स्ट्रा बेनिफिट नहीं मिलता है। ये बात ध्यान रखिए। <clears throat> तो आप मान लो अगर नाम नहीं भी पता होता है तो सीधा लेखक का ही प्रयोग करें कि लेखक ये कहना चाहता है, लेखक ने ऐसा कहा है, वगैरह वगैरह। फिर इसके बाद तीसरा पॉइंट कहता है कि अवतरण से ही संबंधित कुछ वस्तुनिष्ठ प्रश्न नीचे दिए होते हैं तथा प्रत्येक के चार या पांच विकल्प। अब जैसे आपकी परीक्षा की शैली होगी, चार प्रश्न पूछ रहा है तो चार, पांच पूछ रहा है तो पांच, ठीक है। उत्तर सुझाए गए होते हैं और परीक्षार्थी को इनमें से ही सही उत्तर चुनकर उसे निर्देशानुसार चिन्हित करना होता है। जैसा निर्देश दिया गया है वैसे आपको बताना होता है। कहने का मतलब वही है कि नीचे प्रश्न किया गया है आपका और प्रश्न के साथ साथ आपको आ, कुछ उत्तर भी दिए गए हैं और उन्हीं में से आपको कोई एक उत्तर अपनी समझ से उस गद्यांश के आधार पर चुनना होता है। ये मैंने अभी अभी आपको बताया ही, ठीक है, हमने इस चीज को देख लिया। अब देखते हैं कि हमें क्या सावधानी बरतनी है जो हमारा गद्यांश दिया है उसको करते समय, और कैसे करना चाहिए, तरीका क्या है। तो इसको हल करने की क्या विधि हो सकती है। तो सबसे पहला पॉइंट आपको दिया है कि प्रथम चरण में अवतरण को शीघ्रता से किंतु ध्यान पूर्वक, शीघ्रता भी करनी है और ध्यान भी देना है, ठीक है। उसको पढ़कर उसकी विषय वस्तु को, विषय वस्तु के केंद्रीय भाव को जानने का प्रयत्न करना चाहिए। कहने का मतलब है कि जब आप किसी गद्यांश को करने जा रहे हैं तो आपको थोड़ी तेजी में उसको पढ़ना है और पढ़ के उसके अंदर जो बात कही है उसको समझने की कोशिश करनी है कि ये इसमें आ, किस टॉपिक के ऊपर बात कर रहा है। मतलब जो ये कहा गया है ना यहाँ पर केंद्रीय भाव, तो केंद्रीय भाव का मतलब आप इसको कह सकते हैं, जैसे कभी-कभी आपको शीर्षक भी निकालना पड़ता है तो शीर्षक निकालने के लिए भी उसके केंद्रीय भाव की आवश्यकता होती है। तो आपको उसके केंद्रीय भाव की तरफ ध्यान देना है कि इसमें बेसिकली इतनी सारी पंक्तियों के अंदर ये कहना क्या चाहता है और वो एक पॉइंट क्या है जिस पॉइंट पर ये बात कर रहा है, ठीक है। <clears throat> तो ये समझ ले, ये हमने पहले पॉइंट में ये हमने जान लिया। तो अब दूसरे चरण में क्या करते हैं, तो फिर दूसरे चरण में हम क्या करते हैं कि अनुच्छेद को धीरे-धीरे एवं पूर्ण मनोयोग से नीचे दिए गए प्रश्नों के प्रश्नों को ध्यान में रखते हुए पढ़ना है। एक बार तो हमने पढ़ा था ऐसे ही पहले चरण में बहुत जल्दी से, उसका आधार जानने के बाद। अब दूसरी बार हम उसके नीचे दिए हुए प्रश्नों को पढ़ेंगे। पहले हमने उसके प्रश्न पढ़ लिए और प्रश्न पढ़ने के बाद हम गद्यांश को फिर दोबारा पढ़ते हैं, और जब हम दोबारा पढ़ते हैं तो वहां पे हमारे दिमाग में जो हमें वो दिए हुए हैं, जो हमारे आ, मतलब जो प्रश्न हमको दिए हैं, उन प्रश्नों को अपने दिमाग में रखते हुए हमें उस गद्यांश में जो उसके उत्तर हो सकते हैं उनको रेखांकित करना होता है, अंडरलाइन कर लेते हैं हल्का हल्का। यानी कहने का मतलब है इसका कि जैसे हमारे सामने गद्यांश है, हमने पहले तो जल्दी जल्दी में पढ़ा, उसका केंद्र बिंदु जाना, फिर उसके बाद हमने प्रश्न उत्तर पढ़े उसके, मतलब सिर्फ प्रश्न पढ़े, उत्तर नहीं, सिर्फ प्रश्न कि इसमें प्रश्न में क्या क्या पूछा है, और प्रश्न को अपने दिमाग में रखते हुए फिर से गद्यांश को दोबारा पढ़ा। और जब हमने देखा कि भाई पहले क्वेश्चन का या दूसरे क्वेश्चन का आंसर इस लाइन में हो सकता है, तो उस लाइन को हमने अंडरलाइन कर लिया, ठीक है। फिर जो इसका तीसरा चरण है, तीसरा चरण यह होता है कि हम वापस से प्रश्न पर आते हैं और वापस से प्रश्न को पढ़कर उसके चारों ऑप्शंस में से जो बेहतर होता है, ध्यान रखिए मैं अपनी बात को फिर से दोहराती हूँ, उसके चारों पांचों ऑप्शन में से जो बेस्ट होता है, जो बेहतर होता है, हम उसका चुनाव करते हैं। कभी-कभी ऐसा भी होता है कि आपको चारों आंसर लग सकते हैं कि ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, तो आपको फिर रिजेक्ट करना होता है कौन सा नहीं होगा किस कारण से, कौन सा नहीं होगा किस कारण से, और फिर उनमें से आपको चौथा, मतलब जो एक आपको विशेष मिले वो आपको चुनना होता है। तो ये प्रोसेस होती है। अब देखो ये जो तीन पॉइंट यानी तीन चरण दिए हैं, ये तो बताए हैं जब आपके पास पर्याप्त समय है और आप बिल्कुल निश्चिंतता से आप अपने परीक्षा भवन में बैठे हैं और एकदम मस्त तरीके से अपना पेपर कर रहे हैं, समय आपके पास पूरा है, भरपूर है, तो ये प्रोसेस वो है। लेकिन ऐसा तो होता ही नहीं है, जैसा हम सोचते हैं वैसा तो लाइफ में होता नहीं। तो कभी-कभी क्या होता है कि जब आप एग्जाम देने जा रहे हैं और आपको बहुत लिमिटेड टाइम बचा है और तब आपको निकालना है, तो ऐसे मतलब पॉइंट पर आपको इसका जो पहला बिंदु है ये छोड़ देना है, यानी पहला नहीं, इसको छोड़ दो, यानी आप पढ़ो मत, डायरेक्ट आप जब प्रश्न पर आ रहे हो पहले आप दूसरे चरण पे आ जाओ, यानी पहले आपको पढ़ना है प्रश्न, सीधे सीधे बिना आपको कुछ गद्यांश पढ़े, जब आपके पास समय कम हो, सीधे सीधे आप प्रश्न पे आ जाओ। प्रश्न आपके दिमाग में आ गए और दोबारा से फिर जल्दी से गद्यांश पढ़ो और गद्यांश पढ़ के अंडरलाइन कर लो उस पॉइंट को और तब जाके फिर प्रश्न को दोबारा करो। तो यानी आप उसमें जब आप जल्दी में होते हो तो पहला पॉइंट आप हटा सकते हो, ऐसे में काट मत देना जैसे मैंने काटा है, ये अभी के लिए पता चले अपनी किताब में ही काट लो, नहीं, ये बता रही हूँ जल्दी में करने के लिए। तो आप यहाँ पे लिख सकते हो। वैसे मैं आप लोगों की भावनाओं को समझती हूँ, बहुत सारे छात्र क्या ऐसे लिखते हैं, आ, कर लेते हैं, अगर मैंने बताया तो इसको पहले पॉइंट को काट ही देंगे साथ के साथ। तो ध्यान रखना कैसे करना है, आपको करना है, यहाँ पर लिख लो, आ, यहाँ एक लाइन लिख लो कि जब समय पूरा हो तो तीनों स्टेप स्टेप आपको फॉलो करने हैं। और यहाँ पे लिख लो जब समय कम हो तो दूसरा स्टेप और तीसरा स्टेप, ऐसे लिख लेना। तो ये बात आपको समझ में आ गई। अब इसके साथ एक और चीज ध्यान रखनी है आपको कि ध्यान रखें, अब क्या चीज ध्यान रखना है, सावधानी भी तो बरतनी है आपको। तो देखो ये सावधानी आपको यहाँ पे क्या कहा है पहले कि उत्तर अवतरण पर ही आधारित हो, अपनी ओर से कुछ न जोड़ें। ये बात आपको याद रखनी है कि गद्यांश में जो स्थिति परिस्थिति जो बातें कही गई हैं उन्हीं के अनुसार आपको प्रश्नों का आंसर देना है। अगर वर्तमान स्थिति में उसके उलट कुछ भी चल रहा है आपको उस पर ध्यान नहीं देना, आपको गद्यांश के अनुसार ही चलना है। ठीक है, तो पहले ही कहने का मतलब इसका यह है। यहाँ पर दिया है दूसरा पॉइंट, <clears throat> प्रत्येक विकल्प पर विचार करके देखें कि उनमें से किसके अर्थ की संगति संबंधित प्रश्न के साथ सही बैठती है। यानी कहने का मतलब है कि आप एकदम जोश खरोश में ना आ जाएं कि पहला ऑप्शन आपको सही दिख गया तो वही आंसर लगा के आप चले गए। आपको चारों ऑप्शन पढ़ने हैं और चारों में से जो बेस्ट होगा वो आपको करना होता है। ठीक है, चलिए <clears throat> अब ये हमको कुछ समझ में आ गया। अब हम क्या करते हैं कि हम लोग एक उदाहरण करके देखते हैं। एक उदाहरण हमारे सामने है, आप सभी लोगों के पास होगी पुस्तक होगी, तो आप अपनी अपनी पुस्तक में देखिए। यहाँ पे हम पैराग्राफ पढ़ने जा रहे हैं। <clears throat> हमारे पास पूरा पर्याप्त समय है, ऐसा नहीं है कि हम जल्दबाजी में हैं, तो हम आराम से यहाँ पर पैराग्राफ पढ़ेंगे और ये पैराग्राफ पढ़ते हुए मैं आपको चीजों को समझाऊंगी भी और ये भी बताऊंगी कि कैसे पंक्तियां आपको समझनी है अपने दिमाग में। तो यहाँ से देखो, अभी तक मेरा कोई काम नहीं था, सिर्फ मैं आप लोगों से बता रही थी, ये सारी चीजें आपको पढ़नी है, समझनी है।
थोड़ा सा काम मेरा अब आता है यहाँ पर, जो मैं अब यहाँ पे आपको समझाने वाली हूँ कि आपको करना क्या है, कैसे समझना है। तो वो आप इधर ध्यान दो, कंसंट्रेट करो इस चीज को कि जब हम किसी गद्यांश को या किसी भी पद्यांश को जब हम पढ़ते हैं तो हमें अपने दिमाग में कैसे चीजों को समझना है। <clears throat> ये आप लोगों को हो सकता है कि दिखाई ना दे, और ये पूरे पेज पर, मतलब अगर मैं इसको जूम भी करूंगी तो ये पूरे पेज पर आपको दिखेगा भी नहीं, बार-बार हमको इस तरह से करना पड़ेगा। तो आप लोग अपनी नोटबुक में इसको देखकर पढ़िएगा, मैं पढ़ रही हूँ, सुनिएगा मुझे। जैसे पंक्ति यहाँ पर दी है कि विद्युत शक्ति तो एक प्रकार का कल्प वृक्ष है <clears throat> जो स्वर्ग से आकर मृत्यु लोक में उपस्थित हो गया है। पंक्ति हमसे क्या कहती है कि विद्युत शक्ति तो एक प्रकार का कल्पवृक्ष है जो स्वर्ग से आकर मृत्यु लोक में उपस्थित हो गया है। तो इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि सच में ही विद्युत कल्पवृक्ष है और वो स्वर्ग से उतर के आया है। ये कहना चाह रहा है एक प्रकार का। देखो इसने जो ये ये जो यहाँ पर दिया है ना एक प्रकार का, मतलब कुछ कुछ उसके जैसा, समझ रहे हैं ना? इसका कहना है कि कुछ कुछ उसके जैसा। अब कल्प वृक्ष क्या है, सबसे पहले आपके दिमाग में कल्प वृक्ष का मतलब पता होना चाहिए कि जब इसने कल्प वृक्ष से इसकी तुलना करी है तो कल्प वृक्ष है क्या। तो <clears throat> अगर आप लोगों ने किससे कहानियां सुने होंगे तो आपको पता होगा कि कल्प वृक्ष क्या है। और अगर आप नई पीढ़ी के होंगे, आपके दादा दादी आपके पास नहीं है, तो आपको नहीं पता होगा कि कल्प वृक्ष क्या है। तो कल्प वृक्ष एक प्रकार का एक वो वृक्ष है जो समुद्र मंथन के समय देवताओं को मिला था। आपको ये बात पता है अगर आपने समुद्र मंथन देखा होगा। इसकी खास बात क्या है? इसकी खास बात ये है कि इसके सामने खड़े होकर आप जो भी इच्छा मांगते हैं वो पूरी कर देता है, वो चाहे कैसी भी हो। तो ये देवताओं को दिया गया, इसलिए दिया गया क्योंकि कहा जाता है कि देवता ही ऐसे होते हैं जिन्हें अपनी इच्छाओं पर पूरा कंट्रोल है और वो बेकार की इच्छाएं नहीं मांगते, जरूरत की चीजें मांगते हैं। तो देवताओं के पास है यानी स्वर्गलोक में है। तो अब यहाँ पे जो लेखक है उसने इसकी विद्युत की जो तुलना है वो कल्प वृक्ष से कर दी, क्योंकि लेखक की नजर में जो विद्युत है वो हर एक चीज पूरी कर देता है, वही यहाँ पे बता रहा है। तो चलो हमने ये वाली बात समझ ली इतना कि कल्प वृक्ष के जैसा हमारी ये विद्युत शक्ति हो गई। आगे बढ़ते हैं। जरा बटन दबा कि सारा नगर विद्युत की विशुद्ध निर्मल ज्योत्सना में निर्मग्न हो गया। देखो ये जो पंक्ति यहाँ पे दी है ना, अलंकार का प्रयोग किया है यहाँ पर। अलंकार गद्यांश में अलंकार के प्रयोग किए गए, यानी शब्दों को दूसरे अर्थ में। अब आपको पता होना चाहिए इसको समझने के लिए कि ज्योत्सना का मतलब क्या है, निर्मग्न का मतलब क्या है, निर्मल का मतलब क्या है, विशुद्ध का मतलब क्या है, ये सारी चीजें आपको पता होनी चाहिए, इन शब्दों के अर्थ पता होने चाहिए। तो आप इसका भाव निकाल लेते हैं। विशुद्ध का मतलब शुद्ध की बात की गई है, एकदम शुद्ध।
निर्मल मतलब पावन एकदम, जिसमें कोई मैल ना हो, निर्मल। देखो कैसे बना, आप अर्थ भी ऐसे निकाल सकते हैं, निर्मल, निर माने नहीं, मल माने मैल, ठीक है, जिसमें कोई मैल ना हो। ज्योत्सना, तो अगर आपने पर्यायवाची पढ़े होंगे तो आपको पता होगा कि चांदनी, जो चांदनी यानी रोशनी जो है उसका पर्यायवाची है ज्योत्सना। तो यहाँ पे हम इसका अर्थ रोशनी से लगाएंगे। निर्मग्न मतलब डूब जाना, पूरी तरह से डूब जाना। तो अब यहाँ पर इस पंक्ति का क्या अर्थ निकलता है? पंक्ति का अर्थ निकलता है कि जैसे ही हम बटन दबाते हैं, जैसे ही हमने बिजली ऑन करने के लिए यानी उसकी जो बल्ब होता है उसको हम ऑन करते हैं बिजली लाने के लिए, तो तुरंत क्या होता है, सारा नगर मतलब सा, सारी जगह जहां पर भी हम करें तो वहां पर क्या होता है, जो बिजली है वो रोशनी में आ, मतलब हर चीज को रोशनी कर देती है और फिर हम सब उस रोशनी में डूब जाते हैं। तो ये वाली यहाँ पे इसने बात बताई है। फिर इसके बाद आगे क्या कहता है पंक्ति कि तमसो मां ज्योतिर्गम्य की प्रार्थना भगवान ने न सही पर विज्ञान देवता ने स्वीकार कर ली है। अब यहाँ पे आपको इस बात को समझना है कि यहाँ पर तमसो मां ज्योतिर्गम्य ये क्या है, इसका क्या अर्थ है। तो देखो यहाँ पर तम शो, तम माने अंधेरा, सो माने के समान, जो अंधेरे के समान है, तो अंधेरे के समान क्या होता है, अज्ञानता। अज्ञानता ही अंधेरे के समान है, ठीक है। और ज्योतिर्गम्य, ज्योतिर्गम्य हम ये देखते हैं, इसकी पंक्ति का मतलब होता है हम ईश्वर से प्रार्थना करते हैं कि हे ईश्वर, ये जो तम के समान अंधकार है, इस, या हम ऐसे कहते हैं कि ये जो अज्ञान रूपी अंधेरा है, इसको ज्ञान रूपी ज्योति से प्रकाशित कर दो। इन पंक्तियों का अगर हम एकदम बिल्कुल शब्दार्थ देखें तो ये होता है कि ये अज्ञान रूपी अंधेरा जो है इसको ज्ञान रूपी ज्योति से प्रकाशित कर दो। तो ये वाली प्रार्थना आप ये देख सकते हो कि मतलब अंधेरे को ज्योति से प्रकाशित कर दो, ये वाली प्रार्थना विज्ञान देवता ने सुन ली है, लेकिन अज्ञान को ज्ञान से प्रकाशित कर लो ये भगवान ने अभी सुना नहीं है, है ना। तो उसी को बात कही है कि भगवान ने सुनी हो चाहे ना सुनी हो, पर विज्ञान देवता ने हमारी ये प्रार्थना सुन ली है और हमें रोशनी मिल गई है। फिर आगे कहता है कि इतना ही नहीं, विद्युत शक्ति आपकी क्रीतदासी बनकर आपकी सेवा में सतत तत्पर रहती है। अब यहाँ पर देखो एक शब्द आपको समझना है, शब्द का प्रयोग किया है क्रीतदासी। क्रीतदासी का मतलब होता है ऐसा सेवक जो आपकी हर बात मानता हो, पलटकर कोई जवाब न देता हो। अगर मान लो आप दिन के उजाले में उससे ये कहें कि आंगन में ज्योति जला के रख दो या आंगन में लालटेन जला के रख दो, तो वो आपसे यूं पलट के ही ना पूछे कि इतना तगड़ा सूरज निकल रहा है तो यहाँ पे अभी ज्योति जलाने की क्या जरूरत है, मतलब वो कुछ नहीं पलट के पूछेगा। अगर आपने बोला कि धूप खिल रही है और धूप में अगर आपको मोमबत्ती जलवा के रखवानी है तो वो रख देगा। कहने का मतलब यह है कि पलट के कोई जवाब नहीं देना। ऐसा दास, ऐसा सेवक, तो ऐसा सेवक बहुत कम ही मिलता है। हालांकि लोग उसको मूर्ख कहते हैं कि इसको जो कह दो वैसे ही कर देगा, चाहे उल्टा करवाओ या सीधा करवाओ। तो वैसे ही क्रीत दासी का मतलब होता है जो आपने मुंह से बोला ए टू जेड वैसे ही होना है। तो इस शब्द का और ध्यान दीजिएगा, आने वाले आगे जब प्रश्न आएंगे उनमें इन शब्दों का अर्थ आपको समझना होगा, उसी के अकॉर्डिंग आपको आंसर देना होता है। तो अब ये क्रीत दासी के समान है जो आपकी सेवा में सतत तत्पर है, मतलब जब आप बोलोगे 24 घंटे कभी ये आपसे मना नहीं करेगी। यानी अगर लाइट आ रही है तो आपने स्विच ऑन किया तो बल्ब जलेगा ही जलेगा, उसे कोई नहीं रोक सकता। इस तरह की ये सेवा करती है आपकी। फिर आगे क्या कहता है, आपके हाथ के संकेत में विलंब हो सकता है, दासी को कार्य संपादन में कदापि देरी नहीं होगी। मतलब वही बात जो मैंने आपको पहले समझा दी कि आप बोलने में या आप बटन दबाने में देरी कर सकते हैं, लेकिन ये अपना काम करने में देरी नहीं करती है। <clears throat> फिर आगे क्या कहा है, यह दासी गर्मी में शीतलता प्रदान करती है। आपको पता ही है, गर्मी में एसी चलाते हो, कूलर चलाते हो, पंखा चलाते हो, कितनी सारी चीजें। तो सर्दी में आपको गर्मी देती है, अब सर्दी में हीटर चलाते हो फिर, ठीक है। आगे कहता है कि पवन देव इसी के बल से आपके इच्छानुवर्ती बन गए हैं। इच्छानुवर्ती पवन देव, जब आपका मन करता है तब आप हवा चलवा लेते हो, ठीक है, आपकी इच्छा के ऊपर है, ठीक। आगे कहा है अग्निदेव अब आपके अनुचर हैं। अग्निदेव जब आपका मन करता है तब आप अग्नि जला के यानी हीटर जला के खाना पका सकते हो, जो भी आपको करना है। तो यानी अग्निदेव भी क्या है, आपकी आज्ञा के अनुसार चल रहे हैं। आगे क्या कहता है फिर पंक्ति कि विद्युत द्वारा मनुष्य के चिर संचित स्वप्न साकार हो गए हैं। यानी विद्युत जब से ही मनुष्य के जीवन में आई है तो इसके ये जो शब्द है चिर संचित, चिर माने होता है बहुत बहुत लंबे समय से, संचित मतलब इकट्ठा किए हुए, बहुत लंबे समय से जो हमारी इच्छाएं थी, इकट्ठे किए हुए जो स्वप्न थे, वो क्या हो गए हैं, अब साकार हो गए हैं, ठीक है। तो हमने ये गद्यांश पढ़ लिया, इसका अर्थ भी समझ लिया, इसमें आने वाले जो शब्द थे हमने उनको भी अच्छे से समझ लिया। अब इसके प्रश्न देखते हैं, इसके प्रश्न क्या हैं और उनका आंसर देने की कोशिश करते हैं, ठीक है। तो चलो, और अब मैं चाहूंगी कि आप लोग इसको आंसर मेरे साथ करें, मतलब मुझे बताएं इसका आंसर, तो बहुत अच्छा होगा। <clears throat> तो सबसे पहला वाला आंसर है, हम इसको अब थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं।
हाँ, तो इसमें पहला आंसर है अवतरण का उपयुक्त शीर्षक क्या होगा। अवतरण का उपयुक्त शीर्षक क्या होगा, आपको इसका शीर्षक बताना है और शीर्षक बताइए। पहला ऑप्शन दिया है इसमें विद्युत शक्ति और पवनदेव, विद्युत शक्ति की सर्वप्रधानता, तीसरा है मानव सेवा में विद्युत शक्ति और चौथा है विद्युत शक्ति की महिमा। देखो चार ऑप्शन दिए हैं, बहुत एकदम मतलब आप लोगों को ये बताना है और मैं चाहती हूँ कि आप लोग मुझे इसका आंसर बताएं कि इसका क्या आंसर हो सकता है। यहाँ पे हम बात कर रहे हैं विद्युत शक्ति और पवनदेव, ये होगा, या विद्युत शक्ति की सर्वप्रधानता ये होगा, या मानव सेवा में विद्युत शक्ति, या फिर विद्युत शक्ति की महिमा। तो चारों ही हमको लग रहे हैं कि चारों ही हो सकते हैं। और अब आप लोगों को इसका आंसर बताना है कि कैसे निकालोगे, और इन चारों में से तो कोई एक आंसर सही होगा। तो आप अपने गद्यांश की तरफ जाइए। फिर गद्यांश में हमको क्या देखने को मिला है, तो भाई गद्यांश में हमको विद्युत जो विद्युत शक्ति है उसके बारे में बात कही गई है, विद्युत हमारे लिए क्या-क्या करती है, क्या-क्या नहीं करती है, वो सारी बातें हैं। तो आप अपना दिमाग लगाइए, दिमाग जरा दौड़ाइए और आंसर आप इसका क्या देंगे वो मुझे बताइए। पहला आंसर अननोन, अननोन भाई आप अपना नाम लिख लीजिए, तो ऐसे पता नहीं चलता है। आप हमारी जो प्रोफाइल है ना, जो हमारे ऐप की प्रोफाइल होती है, उस प्रोफाइल में जाके अपना नाम ऐड कर दीजिए ताकि आपका नाम हमें दिखे। तो आपने आंसर दिया तीन, फिर आशुतोष सिंह ने दिया एक या तीन, मतलब एक या तीन बता रहे हैं। विद्युत शक्ति की महिमा कमला बता रही हैं, फिर डी भी आंसर आ रहा है बी एफ सन, बी एफ सन ये क्या होता है भाई। फिर डी भी आंसर बता रहे हैं कुछ लोग, कई लोगों का आंसर डी आ रहा है। <clears throat> तो जल्दी से मैं चाहती हूँ कि आप सभी लोग इसमें पार्टिसिपेट करें। आप लोगों के आंसर चारों बिल्कुल अलग-अलग हैं। अब इधर ध्यान दो, मैं आपको वो तरीका बता रही हूँ, इतना रुक इसलिए रही हूँ ताकि आपको पता चले कि हमें कैसे निकालना है। देखो चारों आंसर आपके ऐसे हो सकते हैं, अगर आप सब्जेक्टिव में लिखते तो आपको चारों पे मार्क्स मिल सकते थे, लेकिन आपका ये ऑब्जेक्टिव है थोड़ा खतरनाक हो गया, इसमें से एक चुनना है, एक ही के आंसर है, एक ही पे हमें मार्क्स मिलेगा, तो वो कैसे सही चुनना है आपको ये देखना है। सबसे पहला देखेंगे कि इसमें दिया है विद्युत शक्ति, तो हमको पता है कि विद्युत शक्ति के बारे में तो बात की गई है पूरे पैराग्राफ में। फिर आगे पंक्ति देखते हैं तो आगे दिया हुआ है पवन देव, तो भाई पवन देव पे तो एक छोटी सी बात कही है कि पवन देव हमारी इच्छा अनुवर्ती हो गए हैं, तो पूरा पैराग्राफ तो नहीं है, यानी शीर्षक के लिए तो मूल बिंदु होना चाहिए, तो इसलिए पवन देव यहाँ होने के कारण हमारा ए ऑप्शन कट जाता है।
ठीक है, तो ए ऑप्शन नहीं होगा। अब बात करें यहाँ पर विद्युत शक्ति की सर्वप्रधानता, तो विद्युत शक्ति की सर्वप्रधानता हो सकता है, हो सकता है, लेकिन हमें बाकी दो भी पढ़ने हैं तो हम इसको अभी रोक देंगे। फिर हमें यहाँ पे आगे तीसरा देखते हैं, इसमें दिया है कि मानव सेवा में विद्युत शक्ति। तो एक बात याद रखिएगा आप, हमने एक बात कही है कि विद्युत शक्ति हमारी कृत दासी है, और जब कृत दासी है तो दास तो सेवा ही करता है ना। तो ध्यान देना, सर्वप्रधानता यहाँ इस वजह से कट जाएगा क्योंकि इससे बेहतर ऑप्शन हमको ये मिल रहा है। ठीक है, इससे बेहतर ऑप्शन हमको क्या मिल रहा है, ये मिल रहा है। अब हम चौथे पर भी आते हैं, तो चौथे को देखते हैं विद्युत शक्ति की महिमा। तो ध्यान दीजिएगा, महिमा शब्द, महिमा अपने से उच्च की की जाती है, अपने से निम्न की नहीं। और जिसको आपने कृत दासी बोल दिया, अपना दास अपना नौकर कह दिया, तो वो आपसे उच्च तो है नहीं। ठीक है, तो यहाँ पर महिमा शब्द की वजह से ये भी ऑप्शन कट जाएगा और आपका आंसर जो है वो होगा ये, चारों में से बेस्ट, मानव सेवा में विद्युत शक्ति। और आप समझ गए होंगे कि यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ विद्युत शक्ति की महिमा या उसके गुणगान ही नहीं किए गए हैं, विद्युत शक्ति को मनुष्य का नौकर बताया है, उसका अनुचर बताया है, वो उसके दिशा निर्देश पे काम करता है। ठीक है, तो इसलिए आंसर क्या होगा हमारा, सी आंसर होगा, राइट। चलिए, तो उम्मीद करती हूँ आपको समझ में आ गया होगा कि हमें किस तरह से अपना दिमाग लगाना है इनको सॉल्व करने के लिए। अब फिर आगे बढ़ते हैं नंबर टू, पॉइंट नंबर टू बताइए जल्दी से। पॉइंट नंबर टू क्या कहता है, पूरे अवतरण का सारांश एक वाक्य में अगर हम कहना चाहें तो क्या होगा। ए ऑप्शन हमारा दिया है, ए ऑप्शन कहता है विद्युत शक्ति मनुष्य के लिए कृत दासी की तरह है। दूसरा आंसर कहता है विद्युत शक्ति के रूप में मनुष्य ने देवता को पा लिया है। तीसरा आंसर कहता है मनुष्य को विद्युत शक्ति के रूप में कल्पवृक्ष की प्राप्ति हुई है। और चौथा आंसर कहता है विद्युत शक्ति मनुष्य के लिए पवन देव, अग्निदेव सब कुछ है। तो अब इसमें आपको आंसर बताना है कौन सा आंसर होगा। और ऊपर प्रश्न पर फिर चले जाते हैं, पूरे अवतरण का सारांश अगर हम कहना चाहें तो वह क्या होगा। पूरे अवतरण का सारांश हमको देखना है। तो देखिए, ध्यान दीजिए, यहाँ पर आपकी मदद करती हूं मैं कि जब हम सारांश की बात कर रहे हैं, हम अपने गद्यांश पर जाएंगे और याद करेंगे कि हमने पूरे गद्यांश में क्या पढ़ा। हमने पूरे गद्यांश का एक सार देखा था कि विद्युत शक्ति जो है मनुष्य के लिए एक ऐसी आ, मतलब चीज है जो उसकी इच्छानुसार काम करती है। अब उसकी इच्छानुसार काम करती है, उसी चीज को बताया अलग अलग तरीके से। तो अब यहाँ पे देख लेंगे कि मनुष्य की इच्छा अनुसार काम करने वाली चीज इस पॉइंट को किस पॉइंट में बताया गया है। तो यहाँ कहा है कि विद्युत शक्ति मनुष्य के लिए पवन देव, अग्निदेव सब कुछ है। तो भाई सब कुछ नहीं है, ये शब्द दिया है ना सब कुछ, सब कुछ कैसे है? हमको चाहिए भोज, मतलब जैसे अगर खाना चाहिए हमको इस समय अच्छा सा टेस्टी फूड चाहिए तो बिजली अपने आप तो लाके नहीं देगी, काम तो हमको करना पड़ेगा, है ना, करना तो पड़ेगा ही ना। तो कहने का मतलब है सारी चीजें नहीं है, या फिर कहें कि हमें नहीं है जरूरत ये लाइट वाइट और इन सारी चीज की, हमें नौकरी की जरूरत है। तो क्या बिजली आपको नौकरी दे देगी? नहीं देगी। तो सब कुछ तो बिल्कुल नहीं है, है ना। हमें शादी करनी है, बिजली हमारी शादी थोड़ी ना कर देगी। तो नौकरी <laughs> या कहे मतलब बिजली हमारे लिए सब कुछ नहीं है, तो इसलिए ये ऑप्शन कट जाता है इस बात से। फिर आगे आगे देखते हैं हम इसमें आ, तीसरा ऑप्शन अगर देखें, मनुष्य को विद्युत शक्ति के रूप में कल्प वृक्ष की प्राप्ति हो गई है। तो जो बात हमने नीचे कही उसी आधार पे कट जाएगा, भले ही इसमें डायरेक्ट ये बात लिखी हो। भाई कल्प वृक्ष तो ऐसा वृक्ष है, अगर हम उससे नौकरी मांगे ना तो वो नौकरी भी दे सकता है। कल्प वृक्ष ऐसा है, अगर हम उससे शादी करवाने की बात करें कि हमारी शादी करा दो तो वो शादी करवा देगा, यानी वो हमें सब कुछ देता है। तो विद्युत शक्ति तो वो है नहीं, तो ये भी हमारा कट जाता है, यानी ये भी नहीं। अब इसके बाद आता है विद्युत शक्ति के रूप में मनुष्य ने देवता को पा लिया है। तो भाई हमको देवता थोड़ी ना मिले हैं, हमें देवता नहीं मिले हैं, ये कट गया। इसकी पहली ही लाइन हमारी इस पंक्ति का सार है कि विद्युत शक्ति मनुष्य के लिए क्रीत दासी की तरह है, मतलब वो दासी जो आप कहें वही काम करे। विद्युत शक्ति ऐसा है कि मतलब अगर आप जैसे लाइट ऑन करते हैं, आपने लाइट ऑन की तो रोशनी कर दी, आपने फैन चलाया तो फैन चल गया। अब ये ऐसी है कि मान लो इस समय सर्दी चल रही है, सर्दी पड़ी हुई है, अगर हम इस समय इसका स्विच ऑन करें तो फैन अब भी चल जाएगा। ये नहीं देखेंगे कि इस समय तो ठंड से मर जाएंगे, नहीं, इसे कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि ये क्रीत दासी है, इसे सोचने समझने की शक्ति नहीं है, ये आपने जो कहा वो काम करना है। तो ये ठंड में भी आपको फैन चला के या एसी चला के आपको और ठंड लगवा सकती है जो आपने किया, ठीक है। तो ये आपके दिशा निर्देश पे चलती है। नेक्स्ट नंबर तीन, जल्दी से बताइए ये पॉइंट क्या कहता है। देखो सोचना ऐसा है, आपका दिमाग चाचा चौधरी से तेज चलना चाहिए जिस समय आप गद्यांश कर रहे हैं, तो चारों दिशाओं में तुरंत तुरंत आपका दिमाग जाना चाहिए। प्रश्न संख्या तीन कहता है कि पहले वाक्य में विद्युत शक्ति को कल्प वृक्ष क्यों कहा गया है। अब आपको ये बताना है आखिर इसकी कल्प वृक्ष से तुलना क्यों की है लेखक ने, वो कारण बताना है। चार ऑप्शन दिए हैं आपके सामने।
क्योंकि वह मनुष्य के सभी स्वप्न पूरे करती है, उसने मृत्यु लोक को स्वर्गलोक में बदल दिया है, क्योंकि बटन दबाते ही तुरंत चारों ओर अवलोक का प्रसार हो जाता है, क्योंकि उससे मनुष्य अपनी सुख सुविधा के अनेक कार्य संपन्न कर सकता है। तो आंसर आपको मिल गया होगा। इसका आंसर क्या होगा तीसरे का? जल्दी बताइए, आप लोग दे रहे हैं। तीसरे का आंसर आ गया है, डी डी आंसर दे रहे हैं, है ना। शादी जरूरी है, अभय कुमार कह रहे हैं। अभय कुमार तुम्हें तो कुछ ज्यादा ही जरूरी लग रही है, है ना। चलो ये बताओ यहाँ पर, इसका आपको पता ही है, तो देखो चुनाव कैसे करना है, क्योंकि वह मनुष्य के सभी स्वप्न पूरे करती है, भाई सभी स्वप्न पूरे नहीं करती, ये बात आपको पता है, है ना। शादी, अभय की शादी नहीं करा सकती। उसने मृत्यु लोक को स्वर्गलोक में बदल दिया है, तो देखो स्वर्गलोक तो बिल्कुल साफ सुथरा होता है, हमारा मृत्यु लोक तो बहुत गंदा है, तो नहीं है, यानी इसमें नहीं बदला है। आज भी अपराध हैं, बहुत सारी चीजें हैं, ऐसा कुछ नहीं है। क्योंकि बटन दबाते ही तुरंत चारों ओर अवलोक का प्रसार हो जाता है, इस बात को हम कह सकते हैं, किंतु ये जो चौथा है ये इससे ज्यादा बेहतर है, क्योंकि उससे मनुष्य अपनी सुख सुविधा के अनेक, ये जो शब्द है ये बहुत सटीक है, अनेक कार्य संपन्न कर सकता है, इसलिए तीसरा भी कट जाता है, क्योंकि तीसरे से बेहतर जो है वो चौथा है। तो इसलिए आंसर हमारा क्या आ जाएगा, चौथा आ जाएगा। ठीक है, समझ में आया आपको? आगे बढ़ते हैं। नंबर चार, यहां पर बताइए, नंबर चार, तमसो मा ज्योतिर्गम्य, इस उक्ति में तमसो का क्या अर्थ है? तो तमसो, तम के समान या तम रूपी या अंधकार रूपी अज्ञान। तो हम यहाँ देख सकते हैं अंधकार रूपी अज्ञान हमारा इनमें से किसमें दिया है, तो यहाँ पे अज्ञान है और यहाँ पर दिया है अज्ञान का अंधकार। तो अज्ञान रूपी अंधकार या अज्ञान का अंधकार, दोनों का मतलब लगभग एक जैसा ही होता है, तो इसका आंसर जो है वो बी आ जाएगा। ठीक है, चलिए इसके बाद नंबर पांच की बात करें तो नंबर पांच क्या कहता है कि अंतिम वाक्य का आशय क्या है। इसने कहा है अंतिम वाक्य का आशय क्या है, तो हमें गद्यांश पे जाके वो अंतिम वाक्य पढ़ना होगा कि गद्यांश में अंतिम वाक्य क्या कहा गया है, जिसका ये मतलब जानना चाह रहा है हमसे। तो हम देख लेते हैं कि भाई अंतिम वाक्य क्या था। तो अंतिम वाक्य था कि विद्युत द्वारा मनुष्य के चिर संचित स्वप्न साकार हो गए हैं। तो विद्युत द्वारा मनुष्य के चिर संचित स्वप्न साकार हो गए हैं, मतलब विद्युत शक्ति से जो मनुष्य के इतने दिनों के जो सपने थे वो सारे पूरे हो गए। तो अब देखते हैं कि क्या है उसका आशय। इसमें ऑप्शन जो हमारा दिया है, ऑप्शन ने क्या आशय यहाँ दिया है।
तो पहला ऑप्शन कह रहा है कि मनुष्य का सपना साकार हो गया है, ये वाली बात कह रहा है कि मनुष्य का सपना साकार हो गया। दूसरा कह रहा है मनुष्य की सभी इच्छाएं पूरी हो गई हैं। तीसरा कह रहा है मनुष्य को मनचाहा अनुचर मिल गया है। और चौथा कह रहा है कि अब मनुष्य को कुछ चाहने को शेष नहीं है। तो देखो यहाँ पर आप देखेंगे कि जो अब मनुष्य कुछ चाहने को शेष नहीं है, तो ध्यान रखना जिस दिन ऐसा आ जाए, ऐसा होगा उस दिन कयामत आ जाएगी, है ना, क्योंकि अंतिम ही दिन होगा उस दिन। जब तक मनुष्य है तब तक वो चाहेगा चाहेगा, उसकी इच्छाएं बनी रहती हैं। बी कहता है मनुष्य की सभी इच्छाएं पूरी हो गई हैं। भाई जब तक मनुष्य है उसकी इच्छाएं पूरी नहीं होंगी। अगर सारी इच्छाएं पूरी भी कर दे तो फिर यूं रोएगा कि मेरी सारी इच्छाएं पूरी हो गई, कुछ और देखेगा फिर उसमें, है ना। यहां पर बात करें पहले की, यानी ए ऑप्शन की, मनुष्य का सपना साकार हो गया है, तो मनुष्य का एक सपना साकार हुआ है, सारे सपने नहीं। तो मनुष्य का सपना साकार हो गया है, इससे ज्यादा बेहतर हमारा सी आंसर है, मनुष्य को मनचाहा अनुचर मिल गया है, जिसको चाहे उसको पका दे। अगर ये बिजली ऐसी है, अगर मनुष्य में भी इसको तार लगा के उसको भी ऑन कर देना तो उसे भी नहीं छोड़ेगी, उसे भी जला के राख कर देगी। तो कहने का मतलब है जिसको चाहे उसको पका दे, मनचाहा अनुचर मिल गया है। तो चलिए यहाँ पर हमें ये बात समझ में आती है कि ये जो हमारे गद्यांश हैं वो कुछ इस तरह से किए जाएंगे। एक गद्यांश है दूसरा, गद्यांश टू, इसको भी मैं आप लोगों को थोड़ा सा कराना चाहूंगी कि आप लोग इसको भी करके देखिए, इसका भी हम कुछ इसमें प्रश्न करके देखेंगे। तो जो क्वेश्चन टू है, गद्यांश टू हमारा, चलिए इसको देखते हैं, समझिए इसको। पंक्ति कहती है जो विद्या की इच्छा रखता है वह विद्यार्थी है। बात को समझिएगा, जो विद्या की इच्छा रखता है वह विद्यार्थी कहलाता है। मनुष्य जीवन भर कुछ न कुछ सीखने की इच्छा रखता है। स्वाभाविक सी बात है, मनुष्य के जीवन में कुछ भी चीजें चलती रहती है, यानी वो हमेशा सीखता रहता है। इस दृष्टि से वह सदैव विद्यार्थी रहता है। देखिए आप चाहे कितने भी बड़े हो जाएं, जब मनुष्य के अंदर जब तक सीखने की इच्छा प्रबल है और वो सीखता है, वो तब तक विद्यार्थी होता है। किंतु किंतु स्थूल रूप से मानव जीवन में विद्यार्थी काल बहुत लंबा समय नहीं है। अब आपको यहाँ पे एक बात याद रखनी है, हमने कहा था कि जब तक विद्या की इच्छा होती है, तो विद्या एक हम ये भी कह सकते हैं पढ़ना पढ़ाना, यानी जब तक हमें अक्षर ज्ञान होता है उस समय के बाद की बात करते हैं। बाकी सीखने को तो हमें हर एक चीज से मिलता है, हम किसी मनुष्य से सीख सकते हैं, किसी जीव से, किसी प्राणी से सीख सकते हैं, तो उसको हम अनुभव कह सकते हैं। तो हम ये कह सकते हैं कि जब तक प्रॉपर तरीके से मनुष्य पढ़ता है तो वो उस जीवन काल को अपना विद्यार्थी मतलब कहें या विद्यार्थी काल कहता है कि ये विद्यार्थी काल है मेरा, जब मैं विद्या अर्जित कर रहा हूँ। तो उसी काल के लिए बात कही है कि यहाँ पर विद्यार्थी काल बहुत लंबा नहीं है, मतलब मनुष्य के जीवन में यह मनुष्य के जीवन का स्वर्णिम काल है। बात तो सही कही है इसने, यह मनुष्य के जीवन का स्वर्णिम काल है। कैसे, वो ये बता रहा है। अब आगे इस बात को बता रहा है कि स्वर्णिम काल कैसे है। आप सब अपने अपने जीवन में खो जाइएगा। पंक्ति है, पद्यांश है, मैं इसे बिना समझाए नॉन स्टॉप पढ़ूंगी, आप अपनी इमेजिन करिए कैसे है ये। विद्यार्थी जीवन हंसने हंसाने का समय है, खेल खेल में पढ़ाई का अभ्यास इसी उम्र में होता है। माता पिता लाड़ प्यार करते हैं, परिवारजन स्नेह की वर्षा से अबोध मन को गुदगुदाते हैं, नित्य नए मित्र बनते हैं, छेड़छाड़ चलती है, कभी कभी बात बढ़ जाती है और नौबत मार पीट हाथापाई तक आ जाती है। परंतु सारा द्वेष, समस्त क्रोध, सारी कड़वाहट दूसरे पल ही नष्ट हो जाती है। आज जिससे लड़े कल उसी के साथ बैठे मीठी मीठी बातें करने का दृश्य दिखाई देता है। खाने पीने और मौज उड़ाने का यह मस्ताना मौसम चाहे कितना छोटा क्यों ना हो, लुभावना और सुहावना होता है। आप लोगों को अपना जीवन याद आ गया होगा, या फिर जो इस समय Online Class पढ़ रहे हैं उनको याद आ गया होगा कि जब हम ऑफलाइन क्लास पढ़ते थे तो कितना अच्छा रहता था, अपने दोस्तों के साथ घूमना फिरना, बातें करना। आप लोगों से बेहतर तो इस पंक्ति को कोई और नहीं समझ सकता जो यहाँ पे कही है, आज जिससे लड़े कल उसी से मीठी बातें बनाते हैं। या कई बार आप लोगों ने ऐसा भी देखा होगा आपके जीवन में कि जब पहली बार आप किसी से मिलते हैं आपकी उससे बहुत मारपीट होती है और बहुत कहते हैं ना नफरत के साथ दोस्ती शुरू हुई और वो जीवन के लंबे काल तक चलती है, यानी सबसे बेहतर दोस्त आपका वही होता है जिससे आपकी मुलाकात ही मारपीट से हुई थी। तो ये लाइफ की चीज़ें हैं। आप सभी अलग-अलग स्तर के स्टूडेंट हैं यहाँ पर, तो सबको अपने जीवन में ये अनुभव जरूर मिला होगा। प्रश्न करते हैं, इसमें प्रश्न क्या कहता है। पहला प्रश्न कह रहा है कि प्रस्तुत अंश में जोर दिया जाता है किस चीज पर, यानी जो ये गद्यांश हमारा दिया है इस गद्यांश में किस चीज पर जोर दिया गया है वो हमसे पूछ रहा है। कह रहा है स्कूली शिक्षा पर जोर दिया गया है, चरित्र निर्माण पर जोर दिया गया है, या अनुशासन पर जोर दिया गया है, या विद्यार्थी जीवन की विशेष मानसिकता पर जोर दिया है। स्वाभाविक सी बात है, आप देखते ही एकदम से समझ गए होंगे कि इसमें विद्यार्थी जीवन की बात कही गई है और उसकी विशेष मानसिकता को बताया गया है, क्योंकि उसी में बताया है कि आज हम किस जिससे लड़ रहे हैं कल उसी से बातें करते हैं, मन में कोई द्वेष नहीं होता और घुल मिलकर जल्दी ही हम साथ में रहते हैं।
दूसरा प्रश्न यानी नेक्स्ट, विद्यार्थी जीवन मोहक है, मतलब विद्यार्थी जीवन मोहक है, बहुत अच्छा है, क्यों? क्योंकि इन्होंने यहाँ पे पूछा है और आपसे ऑप्शन पूछा है, यह अल्पकालिक है इसलिए, मतलब ये छोटे समय के है, लिए है इसलिए, या प्रत्येक इच्छा माता पिता द्वारा पूरी की जाती है इसलिए, या परिवार, विद्यालय एवं मित्रों के बीच सर्वत्र आत्मीय वातावरण विद्यमान रहता है, या फिर किसी प्रकार के अनुशासन की कोई अपेक्षा नहीं होती। तो कौन सा आपको इसमें ऑप्शन लगता है? आप लोगों ने बहुत अच्छे से समझ लिया होगा। देखिए यहाँ पे दिया है किसी प्रकार के अनुशासन की अपेक्षा नहीं होती, तो ऐसा तो नहीं है। विद्यार्थी से और वो अनुशासन में रहे ऐसा तो हो ही नहीं सकता। सबसे ज्यादा नाक में दम अगर कोई विद्यार्थी करता है तो वो टीचर की करता है, है ना। यानी कितना भी अनुशासन सिखा लो वो बाज नहीं आएगा, करेगा ही वो अपने मन की। तो ये ऐसा कुछ नहीं है, कोई अनुशासन नहीं रखते, पिटते हैं, मारपीट होती है उनकी, मतलब खूब पिटाई होती है टीचर से, लेकिन फिर भी अनुशासित नहीं होते। अल्पकालिक है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि अल्पकालिक है तो वो मोहक होगा। प्रत्येक इच्छा माता पिता द्वारा पूरी की जाती है, नहीं, ऐसा जरूरी नहीं है। कभी कभी इच्छाएं बता देने पे माता पिता की आ, मारपीट भी हो जाती है, कहते हैं ना लात घूसे भी पड़ जाते हैं, अच्छा तुझे अभी दिलाता हूँ ये चाहिए। तो जरूरी नहीं है कि माता पिता सारी इच्छाएं पूरी करें इसलिए ये जीवन अच्छा है, मतलब ये काल अच्छा होता है, नहीं, कोई जरूरी नहीं, जरूरी नहीं माता पिता मानते हो इसलिए अच्छा है। परिवार, विद्यालय और मित्रों के बीच सब जगह आत्मीय, आत्मीय मतलब जो एक हमारी, जो हमारे अंदर द्वेष नहीं है, बिना द्वेष वाली जो चीजें, भावना है, किसी भी से भी हम मिलते हैं प्रेम के साथ मिलते हैं, कोई छल कपट नहीं होता इस उम्र में हमारे मन में। और उसी भावना के साथ हम अपने परिवार में भी रहते हैं, विद्यालय में भी रहते हैं और अपने मित्रों के साथ भी। तो इस वजह से ये जो काल होता है ये हमारे लिए बहुत अच्छा मोहक होता है और इस समय हमें कोई चिंता भी नहीं होती, किसी चीज की चिंता नहीं, क्या होगा क्या नहीं। हाँ, आप लोगों को अभी चिंता है इस समय, आप में से बहुत सारे लोगों को नौकरी की चिंता है, बहुत सारे लोगों को आ, शादी की चिंता है, वो आप उस विद्यार्थी जीवन से बाहर आ चुके हैं इसलिए आपके पास चिंता है। लेकिन जब आप ग्रेजुएट करते हैं, मतलब जब तक आप ग्रेजुएट होते हैं तब तक, ग्रेजुएशन तक तो शायद, या फिर कहें टेंथ ट्वेल्थ तक, तो ये हम उस समय की बात कर रहे हैं, वहां पे जो मौसम है या वो वातावरण हमारा बहुत मोहक होता है।
आठवां प्रश्न बताओ, विद्यार्थी जीवन का आपसी लड़ाई झगड़ा जल्दी समाप्त हो जाने का क्या कारण है? कारण क्या है? मन की सरल निष्कपट भावना, या बचपन से ही अनुशासन सिखाया जाता है, या अकेले रह जाने का डर होता है, आतंक, अकेले रह जाने का आतंक, या अध्यापक द्वारा दंडित किए जाने का भय। तो मैं पहले भी आपको बता चुकी हूँ, टीचर की कौन सुनता है, अध्यापक से डर किसको, सबसे ज्यादा तो अध्यापक को ही परेशान करते हैं, तो ये हट गया। अकेले रह जाने का डर, जब अकेले रुकेंगे घर में तब तो होगा ना, रुकते ही नहीं है अकेले, तो ऐसा कुछ नहीं है। बचपन से ही अनुशासन सिखाया जाता है, सीखता कौन है? सिखाया तो जाता है लेकिन सीखता कौन है, परवाह किसको है? तो बचता है हमारा मन की सरल निष्कपट भावना। इस वजह से जो विद्यार्थी जीवन का आपसी झगड़ा होता है वो जल्दी समाप्त हो जाता है। और ऐसे ही हमारे बड़े बुजुर्ग नहीं कहते कि बच्चों जैसे बनो, क्योंकि बच्चों के मन में किसी के लिए छल कपट नहीं होता। और अगर कभी उनका किसी से झगड़ा होता भी है और फिर उसके बाद जब सुलह होती है तो उस सुलह में कभी कोई बदले की भावना नहीं होती। तो बहुत अच्छा मन होता है, बाल मन जो होता है। चलिए नंबर नाइन क्या कहता है? नंबर नाइन कहता है मनुष्य सदैव विद्यार्थी है, क्योंकि क्योंकि मनुष्य विद्यार्थी क्यों है वो बताता है यहाँ पर। वह बड़ी से बड़ी डिग्री हासिल करना चाहता है इसलिए, उसका अहंकार शांत हो जाता है इसलिए, या वह ऊंचे से ऊंचे पद पर पहुंचना चाहता है इसलिए, या वह सदैव नया सीखने की इच्छा रखता है इसलिए। आप एकदम से समझ गए होंगे, हमें इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि कितनी भी बड़ी डिग्री हासिल हो जाए, ये भी हमारा कट जाता है। उसका अहंकार शांत नहीं होता, विद्या के बाद तो बढ़ जाता है। आपने देखा होगा अक्सर लोग जब बहुत पढ़ लिख लेते हैं तो ज्यादा गुरूर में आ जाते हैं। वह ऊंचे पद, ऊंचे से ऊंचा पद पहुंच पर पहुंचना चाहता है, इससे इसका कोई मतलब नहीं है कि वो ऊंचे पद पर पहुंचना चाहता है तो सीखना चाहता है। वो क्यों सीखना चाहता है? क्योंकि वह सदैव नया सीखने की इच्छा रखता है, इसलिए उसका जीवन जो है वो सदैव विद्यार्थी है। यानी मनुष्य का जीवन हमेशा विद्यार्थी वाला इसलिए क्योंकि वह हमेशा कुछ ना कुछ सीखता रहता है। नंबर टेन कहता है अबोध। अबोध शब्द का क्या अभिप्राय है? मोहक, सरल, उत्साहित या प्रसन्न? इन चारों में से तो अभो, अबोध जो हम बोलते हैं, अबोध का मतलब होता है मासूम, मासूम, इनोसेंट। और जो मासूम और इनोसेंट होता है उसका अर्थ होता है सरल, साधारण, बिल्कुल सरल। ठीक है, आंसर हो जाएगा बी। तो इस तरह से यहाँ पे आप सीखते हैं, यहाँ आप देखते हैं, तो आपको ये बात समझ में आई होगी <clears throat> कि हमको अपने गद्यांश कैसे करने हैं।
गद्यांश करना बहुत आसान है। अगर आप इसको, इसके अर्थ को समझते हैं, इसकी पंक्तियों को समझते हैं तो बहुत आसानी से आप इसको कर सकते हैं। तो ध्यान दीजिएगा, अब यहाँ पर जो आपको दिए हुए हैं ये काफी सारे गद्यांश हैं। अब करनी है आपको प्रैक्टिस, ठीक है। इसमें दो मैंने आपको करके दिखाए, इसके बाद जो भी है वो सारे आपको करने हैं जितने यहाँ पर दिए हुए हैं। इनको करने के बाद इनका आंसर देखना है और इनके आंसर लास्ट में दिए हुए हैं। ये लगभग मुझे लगता है पंद्रह इसमें है, लगभग पंद्रह आपके इसमें दिए हुए हैं और लास्ट में इनके आंसर, हाँ ये आपका लास्ट पंद्रह है, है ना, गद्यांश पंद्रह। तो दो मैंने करवाए, तेरह आपके पास हैं, इनको आपको करके देखना है, अभ्यास करना है और इसके आंसर आपको यहाँ आंसर की से देख रहे हैं। आंसर की में यहाँ पर दिए हुए हैं, आंसर की से मैच करना। अगर आपको किसी पंक्ति में या किसी गद्यांश में ऐसा लगता है कि मेरे अकॉर्डिंग ये होना चाहिए था पर यहाँ पर ये नहीं है, आंसर कुछ और दे रखा है, तो आप मुझसे WhatsApp पे पूछ सकते हैं, ठीक है। तो वहां पे आप पूछिएगा और देखिएगा कि मतलब इन्हें करने की कोशिश करिएगा। मैं आपसे यही कहूँगी कि ऐसा नहीं है कि इसको ऐसे ही छोड़ दो, आगे पूरा सफल होना है, अच्छे से सीखना है, तो इनको जरूर करिएगा, समझिएगा। तो ये था हमारा अपठित गद्यांश और अब हम कल की क्लास में करेंगे अपठित पद्यांश, ठीक है। तो आज हम इतना ही करते हैं, इसके बाद हम कल करेंगे।